आज बना रहे हैं लड्डू। आज की जो रेसिपी है ना, बहुत ही स्पेशल है। एक तो इसमें बहुत कम घी इस्तेमाल हुआ है। दूसरी बात ये, इस लड्डू को बनाकर आप महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तीसरी बात ये, जब आप इस लड्डू को खाएँगे ना, ये मुँह में जाते ही घुल जाएगा। एकदम कम घी में बना हुआ ये लड्डू आप महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और बनाने में तो इतना सिंपल है ना कि वीडियो देखने के बाद आप इसे बिना बनाए नहीं रह सकते। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है तो पूरी वीडियो आप ज़रूर देखें। मिनिमम घी में किस तरीके से आप लड्डू बनाएँ और महीने तक स्टोर करें, हर चीज़ मैंने इस रेसिपी में बताया है। तो आइए बनाते हैं इसे। वीडियो पसंद आए तो लाइक, share और चैनल को subscribe ज़रूर करें अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं। तो इस रेसिपी को यानी लड्डू को बनाने के लिए मैंने एक से डेढ़ चम्मच ये देसी घी ले लिया है एक पैन में। हल्का सा गरम कर लें। अब इसमें दो तीन चम्मच गोंद डाल देंगे। गोंद जो होता है ना, एडिबल गम होता है, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है। नहीं मिलता है तो जो ड्राई फ्रूट्स की शॉप होती है ना, उस पर ये बड़ी आसानी से मिल जाता है। तो बस इस रेसिपी में मैंने 50 ग्राम के करीब गोंद इस्तेमाल किया है। एक बार में ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, थोड़ा-थोड़ा करना है। इसको हम मीडियम फ्लेम पर लगातार ऐसे ही चलाते रहेंगे। जब इस तरीके से दिखने लगे ना, सारा जो गोंद है अच्छे से फ्राई हो जाता है, एकदम हल्का हो जाता है, तब इसे बाहर निकाल लेंगे। अब वापस से इसी पैन में एक चम्मच देसी घी और डाल देंगे। देखिए, लड्डू बनाने में सिर्फ हमने देसी घी का इस्तेमाल करना है और कोई इस्तेमाल और कोई तेल या घी इस्तेमाल नहीं करना है। तो बस इसमें बाकी का गोंद डालकर हम इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पर फ्राई करते रहेंगे। जब इस तरीके से दिखने लगेगा तब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। अब एक बार फिर से एक चम्मच देसी घी डालें और अब मैं इसमें डाल रही हूँ बादाम। एक कप बादाम लिया है, कच्चा बादाम। अब इसे क्या करना है ना, धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट के लिए हमने भून लेना है। ज़्यादा नहीं, पाँच से सात मिनट आप घड़ी देखकर इसे भून लें और जब पाँच से सात मिनट हो जाए तब इसे बाहर निकाल लें। अब इसमें वापस से घी अभी इस्तेमाल नहीं करना है। इसमें मैंने डाल दिया है डेढ़ छोटी कटोरी बेसन और इसी के साथ तीन छोटी कटोरी गेहूं का आटा। देखिए, आप चाहें तो इसे सिर्फ आटे में बना सकते हैं या आप इसे मूंग दाल के आटे में बना सकते हैं या सिर्फ बेसन के साथ बना सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। मैंने दोनों चीज़ों को मिक्स किया है जिससे इसका जो स्वाद है ना वो बहुत बढ़ जाता है। धीमी आंच पर अभी इसे हमने भूनना है लगातार चलाते हुए करीब पाँच से सात मिनट के लिए। जब पाँच से सात मिनट हो जाए ना तब इसमें हम दो चम्मच के करीब देसी घी डाल देंगे।
तो बस एक बार इसे हम फिर से चलाते हुए भूनते रहेंगे। देखिए, इसे भूनने में ना करीब आपको 20 से 25 मिनट लगेगा, लेकिन धीमी आंच पर भूनना है। गैस का फ्लेम हमने कम ज़्यादा नहीं करना है। एकदम लाजवाब लड्डू बनाने के लिए ना इसे आप एकदम धीमी आंच पर भूनें और लगातार चलाते रहें। देखिए, अभी करीब 10-12 मिनट हो चुका है भूनते हुए। एक बार फिर से मैंने इसमें एक चम्मच घी डाल दिया है। इसको भी डालकर हमने टोटल 20 से 25 मिनट भून लिया है। आप देख सकते हैं इसका जो कलर है ना एकदम चेंज हो गया है। बहुत ही अच्छी तरीके से ये जो आटा है ना भून चुका है। जब इस तरीके से कलर दिखने लगे ना तब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। आज मैं इसे बहुत ही डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ, ज़्यादा घी इसमें इस्तेमाल मैंने नहीं किया है। देखिए, अब इसे एक साइड रख देते हैं। अब इधर जो हमने बादाम और गोंद को फ्राई करके रखा है ना, उसे एक ग्राइंडर में डाल देंगे। आप चाहें तो बादाम को कद्दूकस करके भी, यानी कि बारीक बारीक करके भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इलायची का अंदर का जो बीज होता है ना, वो डाल दिया है, उसका छिलका नहीं डाला है। अब इसका एक पाउडर बना लेंगे इस तरीके से। बस इस बादाम के पाउडर को ना हम आटे वाले मिक्सचर में डाल देंगे। अब इसी ग्राइंडर में जो हमने गोंद को फ्राई करके रखा है ना, उसे भी पीस लेंगे। देखिए, इसको ग्राइंडर में पीसने की ज़रूरत नहीं होती है। आप चाहें तो किसी कटोरी या गिलास से भी जब इसको मसलेंगे ना, ये बहुत ही अच्छा पाउडर तैयार हो जाता है। इस तरीके से ज़रूरी नहीं है कि आप ग्राइंडर का इस्तेमाल करें। बस इसे भी मैंने पीस लिया है। अब इसमें स्वाद के अनुसार चीनी डाल दें। मैंने करीब डेढ़ कटोरी चीनी डाला है, जिससे हमने आटा और ये सब नापा है ना, उसी से हमने चीनी को मेजर किया है। ये चीनी का बूरा है, यानी कि पके हुए चीनी का पाउडर। अगर पके हुए चीनी का पाउडर यानी तगार नहीं है घर में तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जो नॉर्मल चीनी होता है ना उसको भी पीस के मिला सकते हैं। अभी ये जो मिक्सचर है ना थोड़ा गर्म है, बहुत ही मामूली सा गर्म है, तो मैं इसे पलटे की सहायता से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद में इसमें थोड़ा सा घी यानी एक से दो चम्मच देसी घी और डाल देंगे ताकि हम इसे अच्छे से बांध सकें। घी हमने उतना ही इस्तेमाल करना है जितना कि इस लड्डू को बांधने के लिए चाहिए। देखिए थोड़ा गर्म है तो मैं इसे एक बार फिर से पलटे की सहायता से ही मिक्स कर लेती हूँ। हल्का सा गर्म होने से क्या है ना, लड्डू को बांधने में आपको आसानी रहेगी और इसमें घी की मात्रा कम लगेगी। एक बार इसको आप बाइंड करके देख लें कि अच्छे से बंध रहा है कि नहीं। जब इस तरीके से बंधने लगे ना तो इसका मतलब है कि इसमें और घी डालने की ज़रूरत नहीं है।
आप घी के अलावा अगर कुछ भी इस्तेमाल करते हैं ना, जैसे क्या होता है कि मलाई या दूध डाल देते हैं ना, तब तो समझ लीजिए कि ये लड्डू आपका चार दिन में ख़राब हो जाएगा। लेकिन अगर आप सिर्फ घी में बनाते हैं इस तरीके से जैसा मैंने बताया है, तो आप महीने दिन तक इस लड्डू को रखेंगे ना, ये लड्डू ख़राब नहीं होगा और जब खाएंगे ऐसा लगेगा आपने अभी बनाया है। तो बस इसी तरीके से सारे लड्डू को बांधते जाएं और ये लड्डू इस तरीके से तैयार कर लें। एयर टाइट कंटेनर की ज़रूरत नहीं है इसे रखने की, ऐसे ही किसी भी कंटेनर में आप रख सकते हैं, ऊपर से ढक्कन लगा के, एयर टाइट की ज़रूरत नहीं है। आप बाहर ही इसको रख सकते हैं और फ्रिज में तो गलती से भी ना रखें, क्योंकि ये फ्रिज में रखने के बाद ना ये हार्ड हो जाएगा और खाने में भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए इस लड्डू को हमने फ्रिज में नहीं रखना है। बस ये लड्डू हमारा बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी तो इतना है ना कि मैं आपको बस बता नहीं सकती। एक बार इसे आप बनाइएगा ज़रूर और बनाने के बाद फीडबैक देकर बताइएगा भी ज़रूर कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। यकीन है आपको बहुत पसंद आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक भी करें, share भी करें और comment करके बताएं भी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.